हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आज मंगलवार है, बालाजी का वार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। बोलिए बजरंग बली हनुमान की जय। साथ ही साथ अमावस की रात है, मावस दर्श अमावस्या है और मावस के दिन रात्रि का विशेष महत्व हो जाता है। चंद्रमा की 16वीं कला को अमावस्या कहा गया है और चैत्र मास की जब अमावस्या तिथि आती है तो इसे भूतड़ी अमावस्या भी हम कहते हैं। पूर्णिमा का अधिक महत्व होता है। इसी तरह से अमावस्या की रात्रि महालक्ष्मी की रात्रि मानी गई है। आप देखते हैं ना, दिवाली अमावस्या की रात में ही सेलिब्रेट किया जाता है। अमावस्या तिथि पर पितृगण गण भी सूर्यास्त तक घर के द्वार पर वायु के रूप में विराजमान रहते हैं और हर जातक के लिए बहुत ज़रूरी होता है पितृ का आशीर्वाद, क्योंकि अमावस्या तिथि के स्वामी भी पितृ भी माने गए हैं। और ऐसे में पितरों को संतुष्ट करने के लिए, प्रसन्न करने के लिए इस तिथि पर हमेशा बताती हूँ, स्नान, दान, पितृतर्पण आदि आपको करना चाहिए। जहाँ एक और अमावस्या तिथि के दिन पितृ प्रसन्न करने से कई उपाय किए जाते हैं, इस रात की कुछ मान्यताएं हैं, क्योंकि इस रात को निशाचरी रात भी कहा जाता है। अमावस्या के दिन भूत, प्रेत, पितृ, पिशाच, निशाचर, जीव जंतु, दैत्य सभी सक्रिय रहते हैं, उन्मुक्त रहते हैं। ऐसे दिन की प्रकृति को जान करके हमेशा कहा जाता है अमावस्या के दिन कोई भी शुभ काम आदि नहीं करने चाहिए। अकेले कहीं भी शमशान हो, चौराहा हो, रात्रि के समय नहीं जाना चाहिए। इस दिन चंद्रमा की ये कला जल में प्रविष्ट होती है और इस तिथि पर चंद्रमा का औषधियों में वास हो जाता है। अमावस्या को माँ की 30वीं तिथि, जिसे कृष्ण पक्ष की समाप्ति के लिए हम जानते हैं, और इस तिथि पर चंद्रमा और सूर्य का अंतर भी शून्य हो जाता है। और ज्योतिष में क्या है, चंद्रमा को मन के देवता माना गए हैं। अमावस्या के दिन चंद्रमा दिखाई नहीं देते तो जो लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, सेंसिटिव होते हैं या फिर उनको मेंटल इश्यूज होते हैं, ऐसी तिथि में ये लोग अति भावुक हो जाते हैं और उन पर इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। हमारे शरीर में हलचल बढ़ जाती है। जो व्यक्ति नकारात्मक सोच वाला होता है उसे नकारात्मक शक्तियाँ अपने प्रभाव में बड़ी आसानी से ले लेती है। इस दिन उपवास करना चाहिए, इसीलिए कहा जाता है इस दिन पूजन करना चाहिए, मन को शीतलता देनी चाहिए। इस प्रकार से छोटे-छोटे उपाय करने से मन को शांति मिलती है। जीवन में जो अड़चने आ रही हैं उसका समाधान मिलता है। मनुष्य अपनी सभी परेशानियों से मुक्त होता है और उसका भौतिक जीवन सुखमय होता है। आज हम बात कर रहे हैं अमावस्या तिथि की, महालक्ष्मी की भी तिथि है। दीपों का महापर्व दीपावली भी इस तिथि को विशेष रूप से हम मनाते हैं। तो आज की तिथि की रात्रि पर जो भी मनुष्य साधना करता है, दीप दान करता है, उसके जीवन पर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा मानी गई है।
अमावस्या के अधिपति शनि देव को भी माना गया है और इस दिन शनि स्वराशि कुंभ में इस बार चैत्र अमावस्या पर कुंभ में अधिक बलवान रहने वाले हैं। ऐसे में ऐसे में अमावस्या तिथि पर शनि देव का सभी को आराधन करना चाहिए। विशेष रूप से जिन लोगों पर साढ़े साती चल रही है, ढैया चल रही है, शनि के कुछ कुप्रभाव चल रहे हैं, उनको तो आज के दिन शनि देव का तेल से अभिषेक करना चाहिए। वृद्धों की, रोगियों की सेवा कीजिए। शनि देव को प्रसन्न करने के लिए कोई भी उपाय आप कर सकते हैं, चाहे तो काले तिल, काले साबुत उड़द, तिल का तेल, काजल, काला कपड़ा, यह आपको आज के दिन दान करना चाहिए। कुछ ना कर सकें तो शनि मंदिर में जा कर के ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र की एक माला का जप कीजिए। नहीं जा सकते शनि मंदिर तो हनुमान जी के मंदिर में बैठ के कीजिए, वो भी नहीं कर सकते तो घर में ही ईशान कोण यानी कि north east corner of the house में बैठ जाइए, वहाँ एक दीपक जला लीजिए सरसों के तेल का और ओम शम शनिश्चराय नमः की कम से कम एक माला का जप कर लीजिए। आप देखेंगे शनि देव से जुड़े आपके सभी संकट दूर होते हैं। शनि देव की कृपा आपके ऊपर बरसती है, शनि ग्रह आपके अनुकूल हो जाते हैं। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं चैत्र नवरात्र के ठीक एक दिन पहले जो ये खास अमावस्या आई है, मंगलवार के दिन है, यानी भौमवती अमावस्या भी है और मंगलवार को होने की वजह से इसे भौमवती कहा गया है। जैसे सोमवार को सोमवती होती है, इसी तरह से मंगलवार को होने से भौमवती अमावस्या होती है और चंद्रमा कुंभ राशि में है। शनि के साथ युति करके ये विष योग बना रहा है जो कि बहुत हानिकारक है। अतः इस रात्रि में आपको विशेष उपाय अवश्य करने चाहिए। रात को दस बजकर पचपन मिनट से माता के आगमन की तिथि यानी कि चैत्र नवरात्र की प्रतिपदा तिथि भी शुरू होने वाली है। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र हो रहा है जो कि आकाश मंडल का पच्चीसवां नक्षत्र है और इन नक्षत्र के स्वामी गुरु यानी बृहस्पति ग्रह हैं। बृहस्पति ग्रह को ज्ञान का कारक माना गया है और वर्तमान समय में गुरु अपनी राशि मीन में गोचर कर रहे हैं, जहां सूर्य और बुध विराजमान हैं, तो ये सुख, सौभाग्य और धन संपत्ति की प्राप्ति के लिहाज से विशेष महत्व रखने वाला है। लेकिन विष योग के चलते जो अड़चने आने वाली है उनको आप दूर करना चाहते हैं तो आज की रात घर में स्पेशली आठ जगहों पर आपको दीपक अवश्य जलाना चाहिए समस्त सुखों की प्राप्ति के लिए। चैत्र नवरात्र के ठीक एक दिन पहले आने वाली इस अमावस्या पर अगर हो सके तो आप पितृ के निमित्त जो भी तर्पण दान आदि कर सकें वो कीजिए और साथ ही साथ इन आठ दीपों का दान कीजिए। आपको पारिवारिक कष्टों से मुक्ति मिलेगी, घर में धन संपत्ति के भंडार भरे रहेंगे।
दोस्तों, आज के दिन आपको श्री सूक्त का पाठ, जो विशेष रूप से पूजा पाठ में विश्वास रखते हैं उन्हें बता दूं, विष्णु भगवान की उपासना के साथ साथ आज महालक्ष्मी की पूजा कीजिए। आप माता लक्ष्मी के श्री सूक्त का पाठ कीजिए और हो सके तो शिव जी के मंदिर जाइए, शिव जी को जल चढ़ाइए, माता पार्वती का शिव जी के साथ अभिषेक कीजिए, पूजा अर्चना कीजिए, ये सभी लाभकारी होने वाले हैं। आज के दिन ही माँ देवी दुर्गा की अगवानी की तैयारी पूर्ण की जाती है पूरे घर के भीतर और बाहर। आज की रात्रि आपको चारों तरफ पहले, सबसे पहले कैसे दीप जलाना है, घर में चारों तरफ पहले गंगा जल या गौमूत्र इसका छिड़काव कर दीजिए और घर का जो चारों कोना है इसमें एक एक कपूर की टिक्की आपको रख करके कोई भी बर्तन में रख दीजिए, कोई स्टील की कटोरी में, कोई मिट्टी के बर्तन में, कोई मिट्टी के दीपक में, छोटे छोटे टुकड़े आपको चारों कोनों में, घर के चारों कोनों में आपको कपूर की एक एक टिक्की जलानी है और इसके बाद आपको दीपक जलाना है। घर के चारों कोनों में कपूर जलाने से क्या होता है, बुरी शक्तियां जो आपके घर पे वास कर रही है वो उसकी उसका नाश होता है, नकारात्मक ऊर्जा से आपका बचाव रहता है और तीनों देवियां लक्ष्मी, दुर्गा और सरस्वती इनके आगमन का, प्रवेश का योग बनता है। आपके जीवन में समस्त सांसारिक सुखों की आपको प्राप्ति होती है। आज के दिन आप दीपक जलाने के पहले ध्यान रखें, इसके अर्थ को समझें। दीप ज्योति परम ब्रह्मा, दीप ज्योति जनार्दना, दीपो हरति में पापम, संध्या दीपम नमोस्तुते। ज्योतिष शास्त्र में बहुत ही दीपक जलाने के पीछे तात्विक और वैज्ञानिक रहस्य छिपा हुआ है और दीप को प्रज्वलित कर ज्योत जलाने का बहुत महत्व बताया गया है। आज वैसे भी हम देखते कोई भी पूजा पाठ करते हैं, कुछ भी करते हैं, दीपक के बगैर हर काम अधूरा होता है और इसलिए आज के दिन महालक्ष्मी को आप प्रसन्न करना चाहते हैं, माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर उनकी कृपा को प्राप्त करना चाहते हैं, तो आज के दिन आठ स्थानों पर आपको आठ दीपक चुपचाप जलाने चाहिए। माता लक्ष्मी स्वयं दौड़ी दौड़ी आपके घर में स्थायी रूप से आकर निवास करने लगती है। चैत्री अमावस्या है तो सबसे पहला दीपक आपको पीपल के पेड़ पे जलाना चाहिए। अगर आप पीपल के पेड़ के दिन में पूजा कर सकते हैं तो आप पीपल के वृक्ष पर जाइए और वहाँ पे थोड़ा सा कच्चा दूध, थोड़ा सा शक्कर या मिश्री और थोड़ा जल में मिला करके इसको जड़ में, पीपल के वृक्ष की जड़ में अर्पित करना चाहिए। चाहे तो दूध में बताशा और थोड़े से अक्षत डाल करके भी अर्पित कर सकते हैं, इससे भी परिवार में सुख शांति सौभाग्य आता है। और शाम के समय आपको पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक लगाना चाहिए। दीपक लगाते वक्त आप पितरों का स्मरण करें, शनि दोष है तो शनि देवता का स्मरण करें, माता लक्ष्मी की कृपा चाहते हैं तो माता लक्ष्मी का स्मरण करें, बोलें ओम सर्वेभ्यो पितृभ्यो नमो नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम महालक्ष्मी नमः। इस प्रकार से स्मरण करते हुए देवी देवताओं और पितृ का पीपल की सात परिक्रमा लगाइए।
और दीपक जला करके फिर आप वहाँ से मुड़ करके बिना देखे आप चुपचाप अपने घर की ओर चले आइए। आप देखेंगे एक तो आपके पितृ प्रसन्न होंगे और जीवन में किसी भी चीज़ की कमी नहीं रह जाएगी। चैत्र अमावस्या है और सूर्यास्त के समय आपको पहला दीपक घर के ईशान कोण में या घर के मंदिर जो पूजा स्थल पर है वहाँ पर आपको जलाना चाहिए। हमेशा हमारा पूजा स्थल कहाँ होना चाहिए? घर के north east corner of the house में, यानी कि पूरब और उत्तर के कोण में होना चाहिए। और एक गाय के घी का दीपक आपको इस स्थान पर अवश्य जलाना चाहिए। इससे घर में लक्ष्मी लक्ष्मी की आवक होती है और सकारात्मक वातावरण बनने लगता है। कैसे जलाना है? आपको एक दीपक ले लेना है। कोई भी दीपक लीजिए, आपके पास चांदी का है, माटी का है, तांबे का दिया है, कोई भी ले सकते हैं। उसमें लाल रंग के कलावे की एक बाती बना लीजिए और घी डाल दीजिए, एक चुटकी केसर या एक चुटकी हल्दी डाल दीजिए और घर के ईशान कोण में आप इसे जला दीजिए। ओम महालक्ष्मी नमः, ओम श्रीम ह्रीं श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीं श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। इस प्रकार से बोलते हुए ये दीपक जलाइए, आपके घर में सदा बरकत बनी रहेगी, घर में परमानेंट रूप से सुख समृद्धि का वास होगा। दूसरा दीपक तुलसी में जलाना है। तुलसी आंगन में होती है। घर के आंगन में मौजूद तुलसी के पास अवश्य एक दीपक आपको जलाना चाहिए। चाहे आपने बालकनी में स्थापित किया हो या जहां भी हो, आप वहां पर एक घी का दिया जलाएं और घी का दिया जलाने के बाद आपको चार बार परिक्रमा अवश्य करनी चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र को बोलते हुए या तुलसी नामाष्टक का पाठ करते हुए परिक्रमा लगाइए। ध्यान रखें, दीपक को जलाने के बाद उसे हाथ नहीं लगाना चाहिए। तुलसी के पौधे को एक प्रकार से माता लक्ष्मी का भी स्वरूप माना गया है। अतः इस प्रकार से तुलसी पर दिया लगाने से आज की शाम माता लक्ष्मी और नारायण दोनों की कृपा प्राप्त होती है, गरीबी से पीछा छूटता है। और ध्यान रखें, तीसरा और चौथा दीपक आपको घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ एक एक दीपक जलाने चाहिए। ये दीपक भी आपके घी के होना चाहिए। जो लोग घी के दीपक नहीं अफोर्ड कर सकते हैं वो आप तेल के लगाइए, फिर भी तिल का तेल यूज़ कीजिए, वो सर्वश्रेष्ठ है। नहीं कर सकते तो सरसों के तेल से कीजिए। और इस प्रकार से आपको दीपक अवश्य जलाना चाहिए। घर के मुख्य द्वार पर दीपक जलाने का अर्थ होता है, एक तो माता लक्ष्मी को अट्रैक्ट करते हैं, हमारे दीपक हमारे घर को रोशनी से सजा करके हम माता लक्ष्मी को रास्ता बताते हैं कि माता लक्ष्मी आपका आगमन हमारे घर पर हो। इसीलिए पहले ही बोला मैंने कि नवरात्र शुरू हो रहे हैं, अपने घर के मुख्य द्वार की साफ सफाई कर लीजिए, फूलों से रंगोली से सजा लीजिए, माता लक्ष्मी को कौन-कौन सी चीज़ें प्रिय है ये मैं आपको बताती रही हूँ, वो सबसे सजाइए और स्वस्तिक चिन्ह अवश्य बनाइए। और जो लोग भी चाहते हैं कि परेशान हो चुके हैं, सबसे पहली बात कि घर में सुख समृद्धि आती ही नहीं है, बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, तो ये उपाय आपको आज से शुरू करके अगला बारह दिन तक करना है। चाहे तो आप आज से शुरू कर लीजिए, अगर छूट जाए तो आप कल से भी शुरू कर सकते हैं। नवरात्र में शुरू करके बारह रोज सुबह और शाम आपको ये दो दो दीपक अपने घर के मुख्य द्वार पर दोनों ओर जलाना है और घी का नहीं जलाना है। बारह दिन जो लोग जलाएंगे वो सरसों के तेल का दीपक जलाएंगे। आप देखेंगे ऐसा करने से बाहरी समस्याएं वहीं से लौट जाएगी और घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा। पांचवा दीपक आपको अमावस की रात को घर के रसोई घर में या भंडार घर में जलाना है। सावधानी पूर्वक जलाएं, भंडार में जलाएंगे तो पैकेट आदि से दूरी बना करके रखें। माता लक्ष्मी का स्थान माना गया, अन्नपूर्णा माता की सखी का स्थान माना गया है। और जिस घर में रात्रि में अमावस की रात को रसोई करने के बाद रसोई को साफ करके वहाँ पर एक घी का दीपक जलाया जाता है, वो चाहे तो चूल्हे के दोनों साइड एक एक दीपक जला सकते हैं या फिर कम से कम एक दीपक जलाइए जिसकी बाती का मुख पूरब दिशा की ओर हो। ऐसे में आपके घर में कभी भी अन्न की कमी नहीं होगी, आपके घर में अन्न के भंडार भरे रहेंगे। छठा दीपक आपको घर में की छत पर, घर की छत पर आपको जलाना चाहिए या फिर आप बालकनी है तो बालकनी में जला सकते हैं। और बालकनी नहीं है, अगर बालकनी भी नहीं है तो घर की जो दक्षिण दिशा है वहाँ पर विंडो पर, कोई विंडो होगा, खिड़की होगी, वहाँ पर आप इस दीपक को रख सकते हैं। या बाहर कोई स्पेस हो, पीछे बैक साइड होता है, घर का जो बैकयार्ड होता है, वहाँ पर आप इसे लगाएं। इससे माता लक्ष्मी हर प्रकार के नकारात्मकता को दूर करती है, दरिद्रता का नाश करती है और माता लक्ष्मी के आगमन के स्रोत बनते हैं। सातवां दीपक आपको धन के स्थान पर यानी तिजोरी पर रखना चाहिए। यहाँ से माँ लक्ष्मी का स्थायी निवास होता है। जिस स्थान पर धन रखा जाता है वो माता लक्ष्मी का अपने आप में ही स्वरूप माना जाता है। इसलिए एक दीपक अपने घर की तिजोरी या धन के स्थान के सामने रखिए। आठवां दीपक, अमावस की रात है तो घर के आसपास कोई नदी हो, कोई सरोवर हो, कोई नल हो, कोई भी जल का स्थान हो, चाहे कुआं हो या कोई भी पानी का स्रोत हो, उसके पास एक दीपक जरूर जलाना चाहिए। कोई स्रोत नहीं है तो घर में जो पानी का स्थान है वहां पर आपको लगाना चाहिए। जल प्रकृति के अभिन्न अंगों में से एक माना गया है, प्रकृति है और प्रकृति को ही लक्ष्मी कहा गया है।
जल नहीं है तो जीवन नहीं है, इसलिए आपको एक दीपक जल स्रोत के पास लगाना चाहिए। नहीं कुछ भी है तो आप किसी मंदिर में ये दीपक रख करके आ सकते हैं, किसी चौराहे पर आप ये दीपक रख करके आ सकते हैं। इस प्रकार से आपको अमावस की रात को दीपक जलाना चाहिए। और ध्यान रखना चाहिए सबसे इम्पॉर्टेंट पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक जलाना, अगर ये पॉसिबल हो तो ये तो आप अवश्य ही कीजिए, क्योंकि आपके जीवन में अगर पितृ दोष है, विवाह, नौकरी, व्यापार सभी में सफलता में प्रॉब्लम हो रही है, तो वास्तु दोष, ग्रहों के अशुभ प्रभाव कर, को कम करने के लिए एक दीपक ये अमावस की रात को अपने घर में अवश्य जलाइए। दीपक से हमारे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, नकारात्मकता दूर होती है। और ध्यान रखना है किसी भी दिशा में दीपक नहीं रखना चाहिए, क्योंकि गलत दिशा में अगर आप दीपक रखते हैं तो ये आपको नुकसान पहुंचा सकता है। तो मंदिर के पास जो दीपक जलाएंगे वो हमेशा पश्चिम दिशा या पूरब दिशा की ओर जले बाती, इस बात का ध्यान रखें। आप भगवान के दाहिनी तरफ दीपक जला रहे हैं तो घी का दीपक जलाएं और भगवान के बाईं साइड में, लेफ्ट साइड में दीपक जला रहे हैं तो तेल का दीपक जलाना चाहिए। ध्यान रखें दीपक खंडित नहीं होना चाहिए। जो भी दीपक जलाएंगे आप तो वो खंडित ना हो। और अगर आपको माटी के दीपक या कोई इतने सारे दीपक नहीं मिलते तो आप आटे की लोई बना लीजिए और आटे को उसन करके छोटे-छोटे दीपक बना लीजिए, या अपने गमले में से मिट्टी ले लीजिए, वहाँ से बना लीजिए छोटे-छोटे दीपक और इन दीपकों को आप अपने घर में जला सकते हैं। इन जो दीपक जलाएंगे ये सारी, इसमें सभी में आपको लंबी बाती का, खड़ी हुई जो लंबी बाती हो, होती है उस टाइप की बातियों का इस्तेमाल करना चाहिए। और सिर्फ जो पितृ के दीपक की बाती है उसकी दिशा दक्षिण होनी चाहिए, बाकी पूरब या पश्चिम करके जलाइए। तो दोस्तों खास नवरात्रों के पहले खास अमावस की रात है और इन आठ जगहों पर आप भी अपना दीपक जलाएं। आप देखेंगे सात पीढ़ियों तक माता लक्ष्मी आपके घर पे निवास करेंगी। आपके जो भी आने वाले वंशज हैं वो सभी सुखी रहेंगे, समृद्ध रहेंगे और हर समय आपकी तिजोरी भरी भरी भारी सी रहने वाली है। तो कर लीजिए उपाय दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे। Wish you all a very very happy Navratra. Mata Rani के आगमन की तैयारियां शुरू कर दें। माँ आने वाली है और माँ को हम मनाएंगे सच्चे दिल से। जिन लोगों ने भी कलश स्थापना आदि के वीडियोस नहीं सुने हैं अभी तक, कृपा करके उसे सुन लीजिए किस प्रकार से स्थापना करनी है, उसी प्रकार से स्थापना आदि कीजिए। छोटे छोटे उपाय बताती रहूँगी ताकि प्रत्येक दिन आप अपने पास घर में बैठे बैठे छोटे छोटे उपाय करते रहें। और बाकी मैंने बहुत सारे वीडियोस दिए हैं कि उसके पहले क्या करना है, उसके दौरान क्या करना है, तो उन छोटी छोटी बातों को सुनते रहें।
माता दुर्गा के सप्तशती का पाठ सुने या स्वयं से पढ़ें, दुर्गा चालीसा का पाठ करें और कुछ करें ना करें, माँ के सामने थोड़े दिन बैठ थोड़ी देर बैठ करके शाम के समय भजन करें, माँ का नाम ले, जगदम्बे भवानी मैया तेरा त्रिभुवन में छाया राज है। इस प्रकार से जो भी आपके प्यारे प्यारे भजन हैं जय माता दी करते जाएं और नौ दिन नवरात्र में माँ को मनाते जाएं। तो कर लीजिए उपाय दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे। Wish you all a very very happy Navratra. आप सभी को इन नवरात्रों की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी आप सभी को सुखी रखे, इसी कामना के साथ आज के लिए इतना ही। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की। और स्वयं सिर्फ नहीं सुनना है ये छोटे छोटे उपाय, माता रानी का सिर्फ नाम लेने से नहीं, माँ की भक्ति करने से नहीं, माँ के प्रचार से भी माँ बहुत प्रसन्न होती है। तो छोटी छोटी बातें जो आपको बताती हूँ वो लोगों में जागरूकता फैलाते जाएं। सभी से इन छोटे छोटे वीडियोज़ को शेयर किया करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा उपाय कब किसकी लाइफ बदल दे। So love you all friends, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की जयकारा, शेरा वाली दा बोल सांचे दरबार की जय।